Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हम यूएस मार्केट में स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों का मन होता है कि हम अमेजॉन के शेयर्स खरीदें या फिर टेस्ला के खरीदें या फिर बाकी किसी कंपनी के शेयर्स खरीदें जो यूएस की कंपनीज हैं, जो यूएस स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हैं। यूएस में बेसिकली एनवाईएसई एंड नैस्डैक ये दो मेन एक्सचेंज है जहां पर कंपनीज लिस्टेड रहती हैं, जैसे इंडिया में बीएसई एंड एनएसई हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आता था, लेकिन अभी तक मेरे पास आ, कुछ इस तरह का इजी सा तरीका नहीं था जिसके बेस पर मैं आप सबको गाइड कर सकूं कि किस तरीके से हम वहां पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन आ, आज जब मैं HDFC सिक्योरिटीज़ में अपनी कुछ ट्रांजैक्शंस कर रहा था तो आ, वहां पर मैंने ये एक ऑप्शन देखा, invest in US stocks. ये पहले भी ऑप्शन था लेकिन पहले मैंने एक्सप्लोर नहीं किया था इसको, लेकिन जब आज इसको अच्छे से एक्सप्लोर किया तो चीज़ें काफ़ी आसान लगी, क्योंकि इससे पहले मैंने फाइव पैसा डॉट कॉम में अपना यूएस में ट्रेडिंग के लिए एक अकाउंट बनाया था कि एक बार एक्सप्लोर करके देखते हैं कि किस तरीके से चीज़ें पूरी एग्जीक्यूट होती हैं। लेकिन फाइव पैसा डॉट कॉम में चीज़ें उतनी अच्छी थी नहीं, उतना आसान था नहीं। उसके दो रीज़न थे। एक तो फाइव पैसा डॉट कॉम का अपना बैंक नहीं है, तो जो रेमिटेंसेस थी वो डिफरेंट तरीके से थी, यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी आसान नज़र आती हैं। और दूसरा, फाइव पैसा डॉट कॉम ने जिनके साथ पार्टनरशिप की है, उन्होंने जितनी भी यूएस स्टॉक में जो कंपनीज हैं, जैसे 4000 प्लस कंपनीज हैं, वो सारी की सारी नहीं थी ट्रेड करने के लिए, तो एक लिमिटेड नंबर था। लिमिटेड नंबर में क्या होता है कि जब हम चीज़ों को अपने एंड पर एनालाइज करते हैं, पता चले कि अपॉर्चुनिटी तो किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक में बनी है, लेकिन हम वहां पर काम नहीं कर पा रहे हैं। बड़ा सिंपल सा रीजन है कि वो पर्टिकुलर स्टॉक में हमारे पास बाइंग करने का ऑप्शन ही नहीं है। तो वो चीज़ एक अलग बात है, वो एक मीन्स डाउन करने वाली बात है कि नहीं है, हाँ आपके पास अगर टेन स्टॉक्स में आपने अपॉर्चुनिटी फाइंड की है तो आप सब में वहाँ पर ट्रेड नहीं कर सकते। So that is not right. लेकिन यहाँ पर HDFC सिक्योरिटीज़ में ऐसा नहीं है। जब uh, मैंने यहाँ पर देखा diversify with over 4000 plus US securities, free account opening and brokerage as low as one cent and accounts are protected. तो जब इसको uh, यहाँ पर फाइंड आउट करने की कोशिश की क्या क्या है, तो ये बात बिल्कुल सही निकली कि जैसे इन्होंने 4000 प्लस का यहाँ पर लिखा हुआ है तो ये बिल्कुल सही है, एक्चुअल में ऐसा ही इन्होंने ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पर uh, मैंने चैट बॉक्स में बात भी की कस्टमर केयर के साथ, और बात करने के बाद में एक यहाँ पर जब मैंने पूरा चैट किया तो चैट के बाद में मैंने ये डाउनलोड भी कर लिया कि उनके साथ क्या-क्या बातें हुई थी। दो, दो तीन चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। एक तो उन्होंने आ, मेरे साथ 4000 प्लस स्टॉक्स की पूरी लिस्ट ही शेयर कर दी जो वहां पर लिस्टेड हैं। तो equities and ETF, exchange traded fund, तो यहाँ पर दोनों में ही हमारे पास ट्रेड करने के ऑप्शंस हैं। ये पूरी लिस्ट है 4000 शेयर्स की। तो 4000 शेयर्स मीन्स एक भी शेयर इन्होंने ऐसा नहीं रखा है जो वहां पर लिस्टेड हो और हमारे पास उसमें ट्रेड करने का ऑप्शन ना हो। तो यहाँ पर बहुत अच्छे से काम किया जा सकता है। तो एक तो ये जो पर्टिकुलर ड्रॉबैक था बाकी के केस में, वो यहाँ पर ड्रॉबैक नहीं है, ये एक प्लस पॉइंट है। दूसरा एक और प्लस पॉइंट है कि आ, आ, जैसे जिस तरीके से सेटलमेंट इंडिया में होती है ऐसे ही सेटलमेंट वहां पर होती है। बस एक ही डिफरेंस है कि इंडिया में अगर हमने सपोज कुछ आज सेल किया तो सेम डे हम 80% अमाउंट को यूज कर सकते हैं, लेकिन वहां पर हम 80% अमाउंट को सेम डे यूज नहीं कर सकते। हम सेल कर सकते हैं सेम डे, लेकिन जो उसका पैसा आएगा वो टी प्लस टू में सेटलमेंट है। तो इस तरह की जो कस्टमर केयर से मुझे बातें सुनने को मिली वो ये है। तो सेम ही तरीका है जैसे कोई एनआरआई इंडिया में अगर इन्वेस्ट करता है अपने एनआरई अकाउंट से तो आ, उसको भी सेम चीज होती है। अगर वो आज एचडीएफसी बैंक के शेयर सेल करता है तो उसको पैसा सेम डे नहीं मिलता, and after two days only after settlement जो टी प्लस टू पर होती है उसके बाद ही वो दूसरे शेयर्स में पैसा लगा पाते हैं। तो सेम ही चीज यहां पर है हम इंडियंस के लिए। अगर हम यूएस स्टॉक मार्केट में पैसा लगाते हैं तो उन्होंने सेम ही तरीका हमारे लिए भी है कि अगर हम आज हमने सपोज अमेजोन के शेयर्स परचेज किए, आफ्टर टेन डेज हमने अमेजोन के शेयर सेल कर दिए तो हमें टी प्लस टू में ही पैसा मिलेगा और उसके बाद ही हम दूसरे किसी शेयर में पैसा लगा पाएंगे। एक और बात, जो ये पैसा हमें सेल करके मिलेगा ये सीधा हमारे बैंक अकाउंट में वापस नहीं आएगा, ये वहां पर ट्रेडिंग अकाउंट में ही रहेगा एंड वही पैसा आ, हम दूसरे शेयर्स को परचेज करने में यूज कर सकते हैं। तो ये चीजें इन्होंने मुझे कंफर्म की। सबसे पहले तो जैसे once you sell the shares the settlement time is T plus two working days, तो ये सेम चीज होगी जो मैंने आपको बताया। और दूसरा आ, उन्होंने ये भी बताया कि आ, हम सेम डे शेयर्स को सेल कर सकते हैं। एक उन्होंने बताया further this selling amount will be, मैंने ये क्वेश्चन पूछा था, further this selling amount will be coming back to my HDFC bank और it will be there in the US trading account. तो उन्होंने आ, फिर मुझे सारी चीजें कंफर्म की, you may sell the shares on the same day but once you sell the shares the settlement time is T plus two working days. तो यहां पर trading plus two working days का मतलब यही हुआ कि उसके बाद हम बेच सकते हैं, मीन्स खरीद सकते हैं आफ्टर टू वर्किंग डेज। उसके बाद इन्होंने ये भी कंफर्म किया once the stocks are sold the amount would be reflected in your trading account and it will not be transferred to your HDFC bank account. तो ये एक अच्छी बात है, बार बार अगर पैसा आएगा जाएगा आएगा जाएगा तो वो आ, कभी भी ठीक नहीं रहता, फालतू की ट्रांजैक्शंस होती हैं। तो सपोज हमने टेन थाउजेंड डॉलर अगर ट्रांसफर किए, सात लाख के आसपास अगर हमने ट्रांसफर किया और आ, उसको हमने यूज करना शुरू किया तो वो ईजी है थोड़ा सा करना, बार बार से ट्रांजैक्शंस नहीं होंगी, वहीं पर उनके ट्रेडिंग अकाउंट में लेजर मेंटेन होगा और आ, हम लोग एग्जैक्टली सेम तरीके से ट्रेड कर पाएंगे जैसे हम जीरोधा के अकाउंट में एक बार पैसे ट्रांसफर कर देते हैं, उसी पैसे को यूज करते रहते हैं करते रहते हैं, उसके बाद जब चाहे पैसा हम अपने बैंक अकाउंट में वापस ले सकते हैं। तो सेम ही उन्होंने वहां पर ये ऑप्शन दिया हुआ है कि हम कभी भी बैंक अकाउंट में पैसा वापस ले सकते हैं। एक और जो यहां पर फिर दूसरा क्वेश्चन था।
एफएक्यूज में जब हम जाते हैं तो यहाँ पर एक और क्वेश्चन था, इज माई इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्टेड? तो ये एक इंश्योर्ड अकाउंट रहेंगे तो हमारे पैसे पर किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। How do I fund and withdraw account, how do I fund and withdraw funds from my account? So it's super easy to fund your accounts and to get your money back from the overseas brokerage account. Log in to HDFC net banking to transfer fund. तो वो सारे के सारे उन्होंने स्टेप्स दिए हुए हैं, सो वो भी ईजी है। यहाँ पर uh, uh, जो अपना साइन अप करना है वो भी इजी है। यहाँ ईमेल आईडी डालते हैं, उसके बाद में मोबाइल नंबर डालते हैं, तो जैसे ये डालते हैं तो हम आगे प्रोसीड करते हैं। प्रोसीड करने के बाद में वो हमसे बैंक अकाउंट सॉरी वो हमसे आधार कार्ड की डिटेल मांगता है, पैन कार्ड की डिटेल मांगता है और उसके बाद में प्रोसेसिंग के लिए चीज़ें चली जाती हैं। दो दिन में अकाउंट एक्टिवेट हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें ईजी हैं। What is the maximum amount I can transfer to my investment account? तो जो लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम है उसके अकॉर्डिंग two lakh fifty thousand dollar तक हम एक साल में बाहर भेज सकते हैं बिना किसी परमिशन के। आरबीआई की किसी परमिशन की जरूरत नहीं होती, क्योंकि आरबीआई ने यहां पर इतना पैसा ट्रांसफर करने की एक स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि आप इतना पैसा बिना किसी परमिशन के बाहर भेज सकते हो अपने इन्वेस्टमेंट पर्पज से या बाकी खर्चों के पर्पज से। So if you are investing from India under RBI liberalised remittance scheme, you are allowed to invest up to two lakh fifty thousand dollar every year. तो ये अच्छा खासा पैसा होता है, दो लाख सॉरी तीन करोड़ रुपए के आसपास ये पैसा पहुंच, तीन करोड़ नहीं दो करोड़ के आसपास ये पैसा पहुंच जाता है हमारा। तो ये सारी चीजें अच्छी हैं। यहाँ पर एक प्लान के बारे में आपको बताना चाहता हूं। तो प्लान के बारे में यहाँ पर इनके तीन प्लान्स हैं और तीनों प्लान में जो डिफरेंस है वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले अकाउंट ओपनिंग के टाइम हमें करना चाहिए कि बेसिक अकाउंट ओपन कर लें और बेसिक ही ओपन करने के बाद में हम उसको अपग्रेड कभी भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिक में क्या है कि मिनिमम जो ब्रोकरेज है पर ट्रेड वो 2.99 डॉलर की यानी कि 3 डॉलर के आसपास है, लेकिन ना उसके बाद में पर शेयर, उसके बाद जो पैसा खर्च होगा पर शेयर वन सेंट है। वन सेंट का मतलब होता है करीब करीब सेवन रुपीज के आसपास का खर्चा आता है पर, पर स्टॉक। तो पर स्टॉक सेवन रुपीज वहां के हिसाब से बिल्कुल भी ज्यादा नहीं है। अगर हम पर शेयर की बात करें तो अगर अमेजोन के शेयर की बात करते हैं तो three thousand four hundred thirty two dollar का एक शेयर है, उसके ऊपर अगर वन सेंट का खर्चा आता है तो वो कुछ भी नहीं है। अब यहां पर क्योंकि मिनिमम थ्री रुपीज है, थ्री डॉलर है, तो हम इसको अपग्रेड कर सकते हैं सिल्वर में, जिसमें पर ईयर फोर थाउजेंड रुपीज का सब्सक्रिप्शन है, तो बहुत ज्यादा बात यह भी नहीं है। और यहां पर मिनिमम जो ब्रोकरेज है पर ट्रेड वो वन डॉलर हो जाती है और उसके बाद में अगर हम फोर्टीन थाउजेंड पर चले जाते हैं तो वहां और अच्छा हो जाता है कि वहां मिनिमम कुछ है ही नहीं, वन सेंट पर शेयर है, तो ये बिल्कुल आसान है। अकाउंट ओपनिंग फीस जीरो है, अनलिमिटेड इन्वेस्टिंग पावर है, मींस अनलिमिटेड इन्वेस्टिंग पावर तो खैर होती ही है कि वो हमारा पैसा है, जितना पैसा हम यूज करना चाहेंगे उतना पैसा यूज होगा। तो यहां पर चीजें आसान है। क्रिएट अकाउंट करके हम यहां से लॉगिन के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। यहां पर लॉगिन करेंगे, उसके बाद में वो रजिस्टर नाउ सॉरी यहां से साइन अप के लिए बोलेंगे, साइन अप के लिए यहां सारी इंफॉर्मेशन डालेंगे, क्रिएट करेंगे, उसके बाद में वो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन मांगेंगे और उसके बाद में चीजें चली जाएंगी। फिर ईमेल के थ्रू आपको अपडेट कर दिया जाएगा कि किस तरीके से करते हैं। वो कौन कौन से शेयर्स हैं, अगर हम शेयर्स की भी बात करें जहां पर आ, काम करना चाहिए, स्टार्ट करना चाहिए, अगर करने का मन है तो नैस्डैक हंड्रेड शेयर्स, जैसे निफ्टी में 50 होते हैं ऐसे नैस्डैक में 100 होते हैं, डाउ जोन्स में 30 होते हैं। तो यहाँ पर नैस्डैक 100 शेयर्स पे काम स्टार्ट करना चाहिए, उनको एनालाइज करना चाहिए, देखना चाहिए। सो ये एक कंप्लीट लिस्ट है नैस्डैक 100 शेयर्स की। मैं ये लिस्ट भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। यहाँ पर जो ये लिंक है जहाँ पर ये प्राइसिंग है, वाई इन्वेस्टिंग एंड ऑल, ये सारा लिंक भी मैं डाल दूंगा जिसके ऊपर आप जाकर साइन अप कर सकते हो। ये भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और उसके बाद में इन सब चीज़ों को चेक कर सकते हैं। जैसे अमेजोन है, अमेजोन के ऊपर हम क्लिक करते हैं तो फर्दर डिटेल इसकी निकल कर आ जाती हैं। इसके साथ में हम यहाँ पर इसके फाइनेंशियल्स को चेक कर सकते हैं, याहू फाइनेंस पर चेक कर सकते हैं। याहू फाइनेंस यहाँ पर पूरी इंफॉर्मेशन देता है, जैसे इनकम स्टेटमेंट है, बैलेंस शीट है, कैश फ्लो है, क्वार्टरली भी देता है, एनुअल भी देता है, जैसे स्क्रीनर डॉट इन देता है, सेम तरीके से यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है, इनको चेक कर सकते हैं। सेम जो हम यहाँ पर trading view dot com use करते हैं तो सेम ही हम अमेजोन के चार्ट को देखने के लिए यूज कर सकते हैं। तो सब कुछ उसी तरीके से सेम हो गया है, जैसे इंडिया में इन्वेस्टिंग करते हैं ऐसे ही हम यूएस में इन्वेस्टिंग एंड ट्रेडिंग कर सकते हैं। बस वहां एक ही डिफरेंस है, इंडिया में जब हम किसी स्टॉक को सेल करते हैं तो उसके 80% अमाउंट को हम सेम डे यूज कर सकते हैं, लेकिन वहां पर हम सेम डे यूज नहीं कर सकते, वहां पर हम आफ्टर टू डेज यूज कर सकते हैं। That is the only difference, उससे अलग कोई भी डिफरेंस नहीं है। बाकी एक और जो मेजर डिफरेंस आता है वो ये आता है कि इंडियन कंपनीज के बारे में हमें ज्यादा पता है, क्योंकि हम यहाँ के जो प्रोडक्ट्स हैं उन कंपनीज के उनको समझते हैं, उनको यूज करते हैं, तो चीजें थोड़ी सी आसान होती है। लेकिन अगर सेम चीजों को एक बार एक्सप्लोर करना शुरू किया जाए तो यूएस का भी सब कुछ सेम रहता है। तो मैं यहाँ पर लेकिन एक चीज जरूर कहूंगा कि अगर सिर्फ पैसा कमाने का पर्पस है तो यूएस में आ, काम करें, यूएस स्टॉक एक्सचेंज में काम करें, यूएस कंपनीज में काम करें या इंडियन कंपनीज में काम करें तो कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन अगर ऐसे ही समझना है, एक्सप्लोर करना है तो ये सारा तरीका है, चीजें आसान है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि सारी चीजें HDFC के थ्रू हैं, तो HDFC के थ्रू हैं, HDFC का बैंक अकाउंट आपका लिंक है, तो यहां पर जो सेंस ऑफ सिक्योरिटी फील होती है वो अमेजिंग है। तो बाकी चीजों में बाकी किसी ब्रोकर के थ्रू वहां पर वो सिक्योरिटी, वो सेफ्टी नजर नहीं आती, यहां पर वो सेफ्टी भी नजर आती है। तो इस तरीके से आप इसको यूएस में स्टॉक्स में काम कर सकते हैं, वहां पर भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। अच्छा, एक और बात है कि इनकी एक लिस्ट है, जो लिस्ट मुझे नहीं मिल पाई, उसमें जो ग्रेट कंपनीज हैं यूएस स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड, उसमें हम फ्रैक्शन ऑफ शेयर्स में भी पैसा लगा सकते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो अगर सपोज हमें अमेजोन का शेयर लेना है और हमारे पास थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर्स नहीं है और हम उसके फ्रैक्शन में शेयर्स लेना चाहते हैं तो हम टुकड़ों में भी शेयर्स परचेज कर सकते हैं फ्रैक्शन में। जैसे बिटकॉइन परचेज होता है, एक बिटकॉइन बहुत महंगा है तो एक बिटकॉइन कोई नहीं परचेज करता। जनरली मैं आ, आ, अपने जैसे लोगों की बात कर रहा हूं, वैसे मैं तो लगाता नहीं हूं, लेकिन जो मेरे लेवल के हैं वो भी शायद एक बिटकॉइन में पैसे नहीं लगाते होंगे, क्योंकि बिटकॉइन उतना सेफ नजर नहीं आता और करना भी है तो इतना पैसा क्यों लगाना है बिटकॉइन में। आ, तो वन बिटकॉइन बड़ा महंगा होता है। सेम तरीके से अगर अमेजोन में उतने पैसे नहीं लगाने तो हम फ्रैक्शन में भी काम कर सकते हैं। ये एक हमारे पास ऑप्शन नजर आता है।
तो आज के इस सेशन में यही है और मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा था। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक मजे करो यार। Thank you so much, have a nice day.